तो अगर आपके ओपोल स्मार्टफोन में बैटरी डरेयर प्रॉब्लम आती है या आपका फोन आप चार्ज करते है और आपको लगता है कि आपका फोन की बैटरी काफी फास्ट ड्रेन हो जाती है तो ऐसा क्यूं होता है और आप इसको कैसे कर सकते है तो इस विडियो में आप जान लोगे तो इस वीडियो में आपको कुछ नॉर्मल ट्रिक्स बताऊंगा और कुछ आपको प्रो ट्रिक्स बताऊंगा तो सारे ट्रिक्स को आपको ध्यान से देखना है और अपने फोन में जरूर यूज करना है अगर आप सारे ट्रिक्स को यूज करते हैं तो आपक को यूज नहीं करते हैं वो option आपके off रहने चाहिए मतलब यहाँ पर अगर आपका Bluetooth और location हो गया यहाँ पर आपका hotspot हो गया यह mobile data हो गया अगर इन सारे options को आप यूज नहीं करते हैं तो आपको फटा-फट से इन सारे options को आपके बैग्राउंड में रन करते रहते हैं जिसकी वजह से आपका मतलब बैटरी ड्रेन होता है तो आपको यह जरूर ध्यान देना है कि आपका मतलब जब जो option को आप यूज नहीं करते हैं सारे options आपके आफ रहने चाहिए और mobile data करका मतलब उसको ज़्यादा ध्यान देना क्योंकि mobile data काफी ज़्यादा बैटरी कंजियूम करता है आप फोन को यूज करते हैं यूज करने वाब mobile data चालू ही रख देते हैं जिसकी वज़स आपके थोड़ी दिर पाल अगर आप चेक करेंगे तो आपका बैटरी डेन वहां पर हुआ रहता है तो आपको पहले ट्रिक पर आपको ज़रूर ध्यान देना तो आपको auto brightness use नहीं करना है आपको auto brightness को just आपको adjust कर लेना है जितना यूज करते हैं उतना अगर यूज करते रहेंगे तो वह सही रहेगा वैसे आपको जितना यूज करेंगे उतना आपको brightest मिल जाएगा और आपका ये बार मतलब plus minus plus minus बार बार मतलब कम जादा नहीं होग तो यह पहले हमारा ट्रिक था यह पहले नॉर्मल ट्रिक को आपको जरूर ध्यान दाना है तो हाँ जी इस वीडियो का दूसरा नॉर्मल ट्रिक यह है गाइस कि आपको जब भी आप फोन को यूज करने के बाद रखने वाले होते हो तो आपको यहाँ पे recent bar पे जितने सारे application होते हैं उनको आपको clear करकर और आपके phone के mobile data को off करकर ही अपने phone को रखना है अगर आप recent bar के application को clear करकर नहीं रखते हैं तो वो भी आपके background में run करता रहता है जो कि वो भी battery consume करता है तो आपको यहाँ चार्जिन लगाते टाइम या आप phone रखने वाले हो रात को सोने वाले हो तो आपको यहाँ recent bar के application को clear कर देना है और आपके phone में अगर power saver mode option है तो यह on करकर अपने phone को रखना है आपको ऐसा देखने को मिले होगा कि आप रात को phone रखते हैं आपका काफी जाता battery drain हो जाता है तो इसी वज़ा से होता है कि आप recent bar के application को clear नहीं करते हैं तो आपको mobile data को और आपको recent bar के application को clear करकर ही अपने phone को रखना है तो इस वीडियो का last normal trick है आपको यहाँ पर setting में जाना है और आपको बैटरी का option मिल जाता है तो बैटरी का option में जाने के बात यहाँ पर आपको देख सकते हैं आपको super power saver का जो smart power saver है इसको on कर लेना है और आप में जो भी battery saving का option मतलब दिया होगा उसको आपको on कर लेना है और यहाँ पर आपको check कर लेना है कि मतलब कौन सा application है जो की काफी जादा मतलब आपका battery use करता है तो यहाँ से आप check कर सकते हैं कि यहाँ पर यह सब सारे application है जो की जादा battery consume करते हैं अगर आप उन application को यूज नहीं करते हैं तो आपको उसको uninstall कर देना है तो यही सारे normal tricks थे गाइस अब मैं आपको pro tricks बताऊंगा जो की काफी genius tricks है उनको अगर आप यूज करेंगे तो आपकी battery draining issue जो है नहीं आएगी तो इस tricks को बताने से पहले आप मारे वीडियो को लाइक कर दीजिए इस video का like game हम 100 like game रख रहे हैं फटाफट से इसको complete करा देना तो गाइस चलिए video को अब मैं start करता हूँ आपको मैं phone को यूज नहीं करना है और दूसरा product यह है जब भी अपका phone heat है यह आपको लगता है बहुत जाता हीट हो गया है तो आप आपका जो CPU और GPU होता है प्रोसेसर जो होते हैं काफी जादा run करने लगते हैं तो यह किसली होता है यह भी मैं आपको बताता हूँ अगर आपका phone मतलब जैसे अगर बहुत जाता हीट हो रहा है तो आप वहां पे तुरंत आप phone को स्यूचाप कर दें इससे क्या होगा सारे प्रोसेसर जो मतलब processing होत होता है तो यहाँ पर बहुत जादा battery delay देखने को मिलता है तो आपको यह यह आपको जारूर देखना है अगर आपको phone को स्यूच आफ कर देना है वैसे आपको दो तीन दिन में पर phone को स्यूच कर लेना चाहिए अब यह बता रहो गाइस देखिए आपका जो यह प्रोसेसर एक ज्यादा मतलब रन कब होता है अगर आपका मतलब नेटवरक अगर नेटवरक एसी आपका कोई चाभी सीम है अगर वो टावर से कनेक्ट होने पाका इंटरनेट इस स्पीड अची क्वालिटी दी का नहीं चलता है तो यहां पे बहुत ज्यादा क्वाल्टी करेंगे तो आपका अच्छा क्वाल्टी का इंटरनेट स्पीड मिलेगा और वहां पे आपको मतलब बैटरी डेनिंग प्रॉब्लम नहीं आगा यह जो मैंने सारे ट्रिक्स बताया है ना सारी काफी इंपोर्टेंट ट्रिक्स हैं और यह आप डेली लाइब में ग कर लेना अगर आपके फोन में कोई शाब अप्डेयर अप्डेट आया तो इसको फटा फट्रिक्स आपको यूज करते हैं तो आपके फोन में बैटरी डेनिंग प्रॉब्लम नहीं आएगी तो यह वीडियो था अगर वीडियो अच्छा लागा वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना क्योंकि ऐसी इंटरिस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती है तो मिलते हैं ऐसे इंटरिस्टिंग वीडियो के साथ तब तक लेकुल बाइ